हलो गाइस मैं हूँ आपके साहर नमन सौगत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल टॉक वार रिलेसंशिप में तो आज का टॉपिक है कि अपने रिलेसंशिप को स्ट्रॉंग कैसे बनाने के लिए हम आपको एंसी टिप्स देंगे जो आपके बहुत ही यूजफुल होंगी बह और रिलेसंशिप को स्ट्रॉंग मिलाने के लिए चार से पांच जरूरी हिंए जोकि हर रिस तैनल होता नहीं है तो के जरूरी होता हम चाहएं पहले जरूरी हों है यूजर्ण फेर्ड है एपने पार्टनर का बनाए रखेंगी यदि उसे उन्हें आप पर भरोसा रहेगा तो आपका लेशन्सिप हमेश्ट तूटने से बचा रहे थ्वाइज दूटने से बचा रहे तो आपके लेसंसिप चलदी ही डाउट्स डाउट्स तूट जाएगा फाइट होती रहेंगे और वो कब तूट जाएगा वह पता ही नहीं चलेगा तो यार टुश्ट बनाए रखें हम इसे टुश्ट बनाकर चलना चाहिए वरोसा बनाए रखें अबरे पार्टनर का सिकेंड अंडर्स्टेंडिंग आप तो नों में समझें एक दूसरे को हर बात को सोच समझ कर ही फैसला करें सोच समझ कर ही बोलें जो बोलते हैं कि बहुत बुरा लगेगा इन बात को बहुत ध्यान रखें इससे दियाब इन बात को ध्यान नहीं रखते हैं तो आपके लेसंसिप में फाइट हो सकती हैं तरार आ सकती है बी सो समझ कर ही बोलें जो बोलते हैं और अच्छा ही बोलें जो बोलें अपने पार्टनर के बारे में अब थर्ड आता है रिस्पेक्ट अपने पार्टनर के हमेशा रिस्पेक्ट करें तो यह आप उसकी रिस्पेक्ट करेंगे तो ही आपकी उसकी नजरों में आपकी वैल्यू बनी रही में आप पर इंपर्टेंस पॉन्हों करते हैं तो आपको कभी भी चोड़कर चले जाहेям क्योंकि जो इन्सकार की पार्टनर की रिस्पेक्ट मैं करता है तो कोई भी इनल्स नहीं चाहेगा चाहिए वह उस नहीं चाहिए पर плох को आपके गफ्रेंड हो जाहे है कि हैं कि हैं आप रिस्पेक्ट बाहने के लिए रिस्पेक्ट आपको देना बहुत जरूरी है विभले को यह तो यह तो खुब तो नहीं को फीलिंग आती है आप उसकी क्यार करेंगा आप खुद लगेगा यह अप नहीं आ रहा है तो साय तो आप कही नगाई फेक भी हो सकते हैं उसके प्रती तो उसके क्यार करें अपने पार्टनर की क्यार करें उससे पूछें उसकी हाल चाल जाएने उसकी तबियत खाना पीने सब उसके बारे में उसको ख्याल रखें जो ऑबर क्यार मत करें ऑबर क्यार करने से भी आपक वो कोई जरूत नहीं है फूर्थ पॉइंट वोगे लास्ट पॉइंट आपको उताने जाराओ लॉयल्टी बहुत जरूरी अपने एक relationship को बनाये रखने के लिए लोयल्टी बहुत जरूर यह दिया आप अपने पार्टनर के प्रती वफादार है तो ही आप उस relationship को बढ़ा पाएंगे दिया आप उसके साथ किसी और के साथ भी चला रहे हैं अपना फियर और उसके साथ भी हैं तो इससे आपका दो ना भी किसकती है तो बहुत नीचे गेर ही जाता है नदी में तो कभी भी दो नाव में सभार ना रहें एक नाव में सभार रहें मैं अब एक के साथ रहें तो एक के साथ रहेंगे तो आप लॉयल्ट भी रहेंगे और बो रिसन से बापका हमेसा बना रहे तो गाइस यह पांच पॉइंट्स हैं पहला था ट्रश्ट दूसरत अंडरस्टेंडी तीसरत के एर फोर तर रिस्पेक्ट फिप्ता लोयल्टी यह आप यह पांचों चीज अपने बनाए रखते हैं तो उमीद है कि आपको लिसंसिफ हमेशा अच्छा बना रहेगा और कभी-कभी गिप्ट्स भी जरूरी है जैसे अच्छे मौक आते हैं उसका बड़े हो पार्टनर का तो गिप्ट्स दे अनिपरसरी हो आपकी तो गिप्ट्स दे जदि कोई ऐसे इस पेशल मौका जब आप मिले हो तो भी आप उने गिप्ट्स दे अलब जो इस पेशल डेज होते हैं उन्हें आप कुछ जैसे डाले हैं तो मुझे कमेंट्स करके बताएं तब तक के लिए टेक केर बाई-बाई-बाई-वाई-ची-उ